सभी को मेरे नमस्कार, मैं कृष्ण कुमार, Lecturer in Political Science, Education Department Government of Harjana त्यारे बच्चों, आज हम इस वीडियो में पढ़ने जा रहे हैं कक्षा ग्यारवी की पाठी पुस्तक राजनिती विज्ञान के दूसरे अध्धाय के जिसका नाम है स्वतनतर्ता और इस अध्याय के मुख्य बिंदू रहेंगे, सबसे पहले हम पढ़ेंगे स्वतनतर्ता क्या है उसके बाद हम पढ़ेंगे स्वतनतर्ता के आदर्श, जिसमें Nelson Mandela, जो की दक्षिन अफ्रिका के बहुत महान नेता रहे और आंग सान सू की, जो म्यामार की प्रमुख लोकतांतरिक नेता है, इनके बारे में पढ़ेंगे इसके पश्चात हम पढ़ेंगे सवराज्य क्या है, इसके कुंसेप्ट को समझने की कोशिश करेंगे और चोथे नमबर पे पढ़ेंगे परतिबंदों के स्त्रोत के बारे में और फिर हम जानने की कोशिश करेंगे कि परतिबंद क्यों आउशक है या हमें परतिबंदों की आउशकता क्यों है मुख्य बिंदों को पढ़ने का मुख्य उद्देश ही क्या है उदेश है कि सभी विद्यारती व्यक्ति और समाज के लिए स्वत्नतरता के महतों को समझेंगे दूसरा स्वत्नतरता के लिए किये गए विभिन व्यक्तियों दुआरा संघर्ष के महतों को भी जानेंगे तीसरा वे सवराज के महतों को समझेंगे और चोथा वे परतिबंधों के महतों को भी जानेंगे तो इस प्रकार से ये मुख्य उद्देश हैं तो आईए अब शुरू करते हैं चैप्टर को सबसे पहले टोपिक के साथ जिसका नाव है स्वतिनतरता क्या है प्यारे बच्चो स्वतिनतरता क्या है एक बड़ा सामान्य से प्रश्न है सामान्य अर्थों में अगर स्वतिनतरता लें तो स्वतिनतरता का अर्थ होगा की कारिये करने की छूट व्यक्ति को कारिये करने की छूट जो वो करना चाहता है स्वत्मत्रता आपके सावान्य जीवन से जुड़ी हुई एक आउधार्णा है जैसे आप विद्धाले आते जाते हैं आपको कोई रोकता नहीं है आपके माता पिता अपना काम करते हैं उनको कोई रोकता नहीं है आप खुशी-खुशी अपने घर पे रहते हैं, स्वत्नतर रूप से रहते हैं, आपको कोई रोपता नहीं है आपके माता-पिता अपना जो आजिवी का कमाने का साधन है, वो स्वत्नतर रूप से करते हैं तो सवतंतरता हमारे सामाने जिवर्च से जुड़ी हुई एक अगधारणा है कि जैसे आप खेल कूच सकते हैं, आप पढ़ने जा सकते हैं, आप किसी इंस्टिटूशन में एडिमिसल ले सकते हैं, आपके मातापिता कहीं पे घर बना सकते हैं, वो कहीं पे काम कर सकते हैं, य ये तेपी सोतन्तरता मानव जीवन की उत्पत्ती से ही आरंब हो गई थी जैसा कि रूसों ने कहा है कि सोतन्तरता एक ऐसी वस्तु है जो मानव को उसके जीवन के प्रारंब से ही प्राप्त हुई कि मानव अपने जनम से ही सोतन्तर है तो मानव क्या है सोतन्तर पैदा हुआ थ आपको समझ में आ गया होगा कि कारिय करने की छूट को हम स्वत्मतरता कहते हैं और स्वत्मतरता में सभी प्रकार की गतिविदियां आती हैं जो मनुष्य के विकास के लिए आवशक होती है जो उसके व्यक्तितु के विकास के लिए आवशक होती है वो कारिये करने की छूट को ही हम स्वत्मतरता कहते हैं आईए इसको और अच्छे से समझते हैं इस अर्थ के दुआरा सबसे पहले समझते हैं स्वत्मतरता के शाब्दिक अर्थ को स्वत्मतरता शब्द को अंग्रेजी भासा में लिबर्टी कहते हैं और liberty शब्द जो है वो लेटिन भासा के लिबर शब्द से निकला है लिबर शब्द का अर्थ है बंधनों का नय होना या free इस प्रकार स्वत्मतरता का अर्थ है व्यक्ति को ऐसे कारिये करने की स्वत्मतरता या छूट होना और उन पर कोई बंधन ना होना जो उसके लिए अर्थ के द्वारा हम समझ सकते हैं कि स्वत्मतरता मनुष्य को कारिये करने की छूट देता है ऐसे कारिये जो उसके लिए आवशक है परन्तु यह स्वत्मतरता का सिमित अर्थ है क्योंकि प्रतेग कारिये करने की छूट व्यक्ति को नहीं दीजा सकती स्वत्मतरता का वास जैसे अपना विकास करने में सहायता मिलती तो अभ अव भी से अब समझते हैं सुख़ टेटा की कुछ जिसके द्वारा हम ऐसे कुछ कारिये करते हैं जो कि करने योग्चे होते है कॉल ने कहा है बिना किसी बाधा के अपने व्यक्तित्व को प्रकट करने का नाम स्वत्न तरता है बिना किसी बात आके परन्तु हम पहले ही बात कर चुके हैं कि सभी प्रकार के बंधनों का अभाव नहीं होना चाहिए कुछ प्रति बंधन प्रति बंधन भी होने चाहिए प्रोफेसर लासकी कहते हैं स्वत्मत्रता का आर्थ उस वातावरण की उत्साहपून रक्षा करना है जिससे अपना उज्वल्तम स्वरू प्रकट करने का अवसर प्राप्त होता है इस परिभासा का आर्थ यह हुआ कि वातावरण की उत्साहपून रक्षा ऐसे वातावरण की उत्साहपून रक्षा करनी है जिसमें मनुष्य अपने व्यक्तितों के विकास के लिए और अच्छे पढ़ते हैं अगला टोपिक मुख्य बिंदू स्वत्मत्रता का आदर्श प्यारे बच्चों जैसा कि हम पहले ही इस वीडियो में डिस्कस कर चुके हैं कि स्वत्मत्रता शब्द की उत्पत्ती मानव जाती के साथ ही हुई है जब भी मनुष्य की स्वत्मत्रता पर आगहात क कि आ गया है जनता ने करांटी पैदा की है जैसे कुछ उधार्ण सवरूप हम लें इंग्लेंड की गोरोपून करांटी 1688 अमेरिका का स्वत्मत्रता संग्राम 1764 फ्रांस की राज्य करांटी 1789 या फिर भारतिय स्वत्मत्रता संग्राम इसके मुख्य उधार्ण है विभिन्य वैक्टियों ने स्वत्मत्रता प्राप्ति के लिए संगर्ष किया और अपना पूरा जीवन लगा दिया अनेकों लोगों ने इस संगर्ष में अपने प्राणों की आहुती बी दी और ऐसे अनेक वैक्टि इतियास में हुए जिन्होंने अपने सभी परकार के सिर्फ इसलिए छोड़ दी कि उन्हें अपने देश वाश्यों के लिए स्वत्मत्रता प्राप्त करने थी ऐसे ही उधार्णों में आज हम दो उधार्णों के बारे में पढ़ेंगे नेलसन मंडेला और आंग सांसु नेलसन मंडेला बीशवी सदी के महान नेता रहे वे दक्षिन अफ्रिका में उस समय रंग भेदी सरकार थी यानिकी अपर्थाइट गवर्न्मेंट थी जो रंग के आधार पर भेदभाव करती थी काले लोगों को विभिन प्रकार की यातनाई जहलनी पड़ती थी उनके साथ ऐसमान बेभार किया जाता था अलगावादी नीतियों के कारण वहां काले लोगों को दबाया जाता था उनको अपमान जहलना पड़ा, कठनाईयां जहलने पड़ी, पुलिस के अत्याचार सहने पड़े ये रंग भेद की नीति का ही हिस्सा थी लेकिन नेलसन मंडेला ने इसका ग्रोध किया और इसके वृद्ध एक बड़ा संगहर्स शुरू किया और इस संगहर्स के बारे में नेलसन मंडेला ने अपनी आत्म कथा अपने द्वारा लिखी गई उस तक Long Walk to Freedom स्वत्मतरता के लिए लंबी यात्रा में लिखा है विशेश बात यह है कि नेलसन मंडेला का ये जो संगहर्स था ये केवल काले या अन्ने लोगों के लिए नहीं था बलकि स्वेत लोगों के लिए ही था और इसी स्वत्मतरता के लिए नेलसन मंडेला ने अपने जीवन के 28 साल जेल की काल कोट्रियों में बिताए आप सोच कर देखिए कि किसी की जवानी या योवन किसी आदर्ष के लिए स्वत्मतरता के लिए अगर वो इस इन सब को छोड़ दे तो कितना बड़ा बलिदान होता है अपने दोस्तों के साथ बातचीत करना अपना प्रिये खेल जो पसंद करते थे बॉक्सिंग उसको छोड़ना अपने पसंद के कपड़े पहनना अपने पसंद का म्यूजिक सुनना और इन सभी प्रकार के आनंदों को छोड़ कर वो जेल में काल कोटरी में उन्होंने अपने जीवन के अठाई साल बिताए तो आप सोच सकते हैं कि नेलसन मंडेला के लिए सोतिंतरता कितना बड़ा आदर्श था कि जिसकी प्राप्ति के लिए या अपने देशवाशियों के सभी लोगों को दिलवाने के लिए उन्होंने कितना बड़ा बलीदान और कितना बड़ा संगर्स किया और उनके इस संघर्स की बदोलत 1994 में दक्षिन अफ्रिका में रंग भेद की निती का अंतु हुआ और इस परकार दक्षिन अफ्रिका में एक रिपब्लिकन गवर्न्मेंट या गणतंत्र और एक सवतंत्र सरकाराई जिसने समानता को लगई किया सवतंत्रता के लिए संघर्स की काहनी में एक और उधारण हम लेते हैं आंग सानसू की म्यामार की ये लोकतंत्र के लिए लड़ने वाली नेता महात्मा गानीजी के अहिंसा के विचारों से काफी प्रेरित हैं आज भी ये लोगतंत्र सरकार की स्थापना के लिए म्यामार में संगर्स रते हैं बीच में इन्होंने लोगतंत्र की स्थापना में काफी सफलता प्राप्त की लेकिन उसके पशाथ हाल ही में दोबारा से सैनिक तंत्र म्यामार में आ गया है और आंग्षान सूर्टी को कई प्रकार के मुगदमों का सामना करना पढ़ रहा है लेकिन इतिहास इस बात का गवा है कि उन्होंने कितना बड़ा संघर्ष किया है म्यामार में लोबतंतर की लड़ाई में आंग्शान सूर्थी अपने आजादी को अपने देश के लोगों की आजादी से जोड़ कर देखती है उन्होंने एक पुस्तक लिखी जिसका शिर्शक है Freedom from fear यानि की भै से मुक्ति वे कहते हैं कि मेरे लिए वास्त्रिक मुक्ति भै से मुक्ति है भै से जब तक हम मुक्त नहीं होंगे आप गरिमापूर्ण मानगे जीवन नहीं जी सकते प्यारे बच्चों ये बड़े गहरे विचार जो हमसे एक शन रुकने और अपने महितार के समझने की मान करते है सूकी कहती है कि हमें ने तो बाकी लोगों के विचारों से और नहीं सत्ता के वैवाद से ड़ना चाहिए हम जो करना चाहते हैं उसके बारे में समाज के लोगों की प्रतिक्रियाओं साथ के लोगों के मजाग उडाने से ही अपने अत्वा मन के वह से नहीं ड़ना चाहिए इसके पशार भी हम अक्सर भै का प्रवर्शन करते हैं आंग सान्सूकी के अनुसार गरिमापूर्ण मानविये जीवन जीने के लिए जरूरी है कि हम भै पर गुजे पाए प्यारे बच्चो इस परकार से हम देखते हैं कि आंग सान्सूकी ने कितना बड़ा संघर्स किया अपने परिवार के लोगों से भी वो कई सालों तक नहीं मिली और सैनिक तंतर से लड़ती रही ताकि म्यामार में लोगतंतर की स्थापना की जा सके और सभी वैक्तियों को स्वतंतरता प्राप्त हो सके आंग सान्सूकी और नेलसन मंडेला की इन दो पुस्तुकों में हम स्वतंतरता के आदर्स की शक्ती देख सकते हैं यही आदर्स हमारे राष्टे संगर्स और ब्रिटिश, फ्रांसिसी तथा पुर्टगाली उपनिवेशवाद के खिलाफ एशिया अफ्रिका के लोगों के संगर्स के केंद्र में था अब पढ़ते हैं अगले टोपिको जिसका नाम है स्वराज प्यारे बछों हमये स्वराज के लड़ाई बहुत महतबों थी तो स्वराज और स्वराज और स्वराज और अलग अवधारनाएं बहरतिया राजनतिक विचारों में इस्वरिका इस्वराज का आर्थ सुर्च 자 2 यानि की अपने अपने उपर स्वराज मतलब शाषन तो अपना शाषन या अपने उपर शाषन हो सकता है भारत के सुतनतरता संघर्ष के संदर्व में स्वराज राजनितिक और समयधानिक स्थर पर स्वतनतरता की माग है और सामाजिक और सामुइक स्थर पर यह है एक मूल्ले है इसलिए स्वराज सतंतरता अंदुलन में बहुत बड़ा नारा था आपने सुना होगा बाल गंगादर तिलक ने एक नारा दिया था कि स्वराज मेरा जनमसिद अधिकार है और मैं इसे लेकर रहूँगा स्वराज का आशे अपने उपर अपना राज भी है जैसे हमने पहले डिसेस किया स्वराज की यही समझ गांधी के हिंद स्वराज में परकट हुई है हिंद स्वराज पुस्तक को महत्मा गांधी ने 1909 में लिखा और यदि हिंद स्वराज के एक सेंटेंस को लें तो जिसमें लिखा हुआ जब हम स्वेम पर साशन करना सीखते हैं तभी सुवराज आता है तो सुवराज केवल सत्मत्रता नहीं ऐसी संस्थाओं से मुक्ती भी है जो मनुष्य को उसी मनुष्यता से वंचित करती है सवराज में मानव को यंट्रवत बनाने वाली संस्थाओं से मुप्ती पाना नहीं थै साथ ही सवराज में आत्म सम्मान, डायत वबोध जिसमें हम अपने कर्तवियों की जानकारी प्राप करते हैं और आत्म साक्षातकर को पाना भी शामिल है सवराज पाने की परियोजना में सच्चे, स्वर और उसके समाज समुदाए से रिष्टों को समझना महत्वोन है गान्डी जी का मानना था कि सवराज के फलसरूप होने वाले बदलाव नियाय के सिद्धान से निर्देशित होकर व्यक्तिकत और सामुहिक दोनों तरह की सम्भावनाओं को अव्मुक्त करेंगे कहना नहीं होगा कि सवराज की ऐसी समझ 21 सदी में भी उतनी ही प्रासंगिक है जितनी की 1909 में जब गान्दी जी ने हिंद्ध सवराज को लिखा था उस समय थी अगला टोपिक है परतिबंधों के स्रोत प्यारे बच्चों हमने सुतनतरता के बारे में विचार किया कि बंधनों का ना होना इसके शाब्दिक आर्थ में हमने पढ़ा था परन्तु सभी प्रकार के बंधनों का ना होना ही सुतनतरता नहीं है बलकि कुछ बंधन भी होने आउशक है तो परतिबंदों का होना आउशक है एक सच्ची सवतनतरता के लिए व्यक्ति की सवतनतरता पर परतिबंद प्रभूत्व और बाहरी नियंतरने से लग शकते हैं ये प्रतिबंद बलपूर्वक या सरकार द्वारा ऐसे कानून की मदद से लगाए जा सकते हैं कि जो शाषकों की ताकत का प्रतिनिद्ट्व करें ऐसे प्रतिबंद उपनवेशवादी सासकों ने या दक्षिन अफ्रिका में रंग भेड की विवेस्थाने लगाए जैसे हमने अभी डिस्क्स किया सरकार की कोई न कोई जरूरत हो सकती है लेकिन सरकार लोगतांत्रिक हो तो राज्य के नागरिकों का अपने शासकों पर कुछ नियंतरन हो सकता है तो परतिबंदों के स्तरोत क्या आउसकते हैं कि ऐसी सरकार भी हो सकती है जो कि अन्याई सरकार है या ऐसे मिधानिक सरकार है और ऐसी सरकार भी हो सकती है जो लोगतांत्रिक सरकार है परन्तु लोगतांत्रिक सरकार ऐसे परतिबंद लगाएगी जो कि सभी नागरिकों के शाब्दिक अर्थ में हमने पढ़ा था कि बंधनों का अभाव होना स्वतिनतरता है लेकिन सभी प्रकार के बंधनों का अभाव होना या प्रतिबंधों का ना होना ये स्वतिनतरता का सीमित अर्थ या नकारात्मकारत है अगर हम वास्त विक्ता देखें तो सुतिनतरता के लिए परतिबंधों का होना अटेंट आउशक है अब आप कहेंगे कि यदि सुतिनतरता हमें दी गई है, कारिय करने की छूट दी गई है तो फिर परतिबंद क्यों लगाई जाएं और यदि परतिबंद लगा दिये जाएं तो फिर हम उसे सुतनतरता कैसे कहेंगे तो प्यारे बच्चों परतिबंदों का होना अटेंट आवशक है बिना परतिबंदों के हम सुतनतरता की कल्पना भी नहीं कर सकते जदी प्रतिबंद नहीं होंगे तो जिसकी लाठी उसकी भैंस वाली जो स्थिती है वो आ सकती है जदी दूसरे शब्दों में बात करें तो समाज में एक जंगल राज की जो स्थिती है वो उत्पन हो सकती है प्यारे बच्चों आप जानते हैं कि विभिन व्यक्तियों के बीच विभिन मुद्दों पर जगड़े होते रहते हैं परतिबंदों का होना इसलिए आवशेक है ताकि इस प्रकार के जगड़ों को रोपा जासेगे जैसे हमने परतिबंद के स्तरोत में पढ़ा कि सरकार या बाहरी परतिबंद जब लगाए जाएंगे तो परतिबंदों के स्तरोत होते हैं और वो जो सरकारे हैं लोगतांतरिक सरकारे हैं वो पर्तिबंद इसलिए लगाती है ताकि समाज में शान्तिकी स्थापना की जा सके और सभी वैक्तियों की स्थांतरता की रक्षा की जा सके लोगों के बीच मत मतांतर हो सकते हैं समाज एवेवस्था की गर्थ में पहुँच सकता है लोगों की महतों कांग्षाओं में टकराव हो सकता है और लोग आपने देखा होगा कि सिमित साधनों के लिए परतिस परदा करते रहते हैं समाज में ऐस एहमती उभरने के कारण अनेक कारण हो सकते हैं और कुस तो खुले संगर्स के रूप में भी व्यक्त हो सकते हैं त्यारे बच्चों हम चारों तरफ देखते हैं कि किन किन मुद्दों पर किन किन कारणों पर व्यक्ती लड़ते हैं सड़क पर गाड़ी चलाते समय, क्रोध में रहते हैं, पार्किंग में जगें के लिए जगडा, आपकी डाले में बेंच के लिए लड़ाई कर सकते हैं, लोग जमीन या मकान के लिए लड़ाई कर सकते हैं या किसी विशेश मुद्दे पर संघर्ष कर सकते हैं हिंसा और कई बार तो जानमाल की हानी भी इसमें होती है तो इस परकार से समाज पर नियंतरन करना अत्यन ताउशक है तो प्यारे बच्चों समाज पर नियंतरन करने के लिए लोगों की सवत्मतरता पर परतिबंद लगाने जरूरी है हम लोगों को उनके मन मुताबिक कारिय करने की खुली छूट नहीं दे सकते उन पर कुछ-कुछ परतिबंद लगाने जरूरी हैं ताकि समाज में शान्ती बनी रहे तो प्यारे बच्चों इस परकार हम समझ चुके हैं कि प्रतिबंदों का होना अत्यनत्य आउशक है Without Bands या Without Restrictions, We Cannot Enjoy Our Liberty हम अपनी सवत्मतरता का पूल रूप से आनंद नहीं ले पाएंगे यदि समाज में प्रतिबंद नहीं होंगे तो क्योंकि फिर उसमें ताकतवर इंसान ही अपनी सवत्मतरता का खुले रूप से प्रियोग कर पाएगा हाला कि महत्वपून सवाल यह है पहचानना है कि स्वतंतरता पर कौन सा परतिबंद आवशक और ओचित्वपून है और कौन सा नहीं अर्थात कौन सा परतिबंद लगाना चाहिए कौन सा परतिबंद नहीं लगाना चाहिए और कौन सी सत्ता ओचित्तपूर्ण यह कह सकती है कि क्या किया जा सकता है और क्या नहीं और क्या हमारे जीवन के कुछ छेत्र और कारिय ऐसे हैं जिन्हें सभी बाहरी पर्तिबंदों से मुक्त छोड़ दिया जाना चाहिए इन सब सवालों के जवाब के लिए आपको स्वत्मतरता के बारे में और व्याख्या करने की आवशक्ता है और समझने की आवशक्ता है जो हम अगले वीडियों में समझेंगे आईए अब पढ़ते हैं स्वत्मतरता के बारे में नेताजी सुभाश शंद्र बोस के विचार यहां पे हम पढ़ते हैं उन्होंने कहा यदि हम विचारों में करांटी लाना चाहते हैं तो सबसे पहले हमारे सामने एक ऐसा आदर्श होना चाहिए जो हमारे पूरे जिवन को एक उमंग से भर देए यह आदर्श स्वत्नतरता का है लेकिन सुतिन्तरता एक ऐसा शब्द है जिसके बहुत सारे अर्थ है हमारे देश में सुतिन्तरता की अवधारणा विकास की एक प्रकरिया से गुजरी है सुतिन्तरता से मेरा आशे ऐसी सरवांगीन सुतिन्तरता है जूवेक्ति और समाज की हो, अमेर और गरीब की हो, स्तारियों और कुर्षों की हो, तथा सभी लोगों और सभी वर्गों की हो इस स्वत्मत्रता का मतलब ना केवल राजनेतिक गुलामी से मुक्ति होगा बलकि संपत्ति का समान बत्वारा, जातिकत अवरोधों और समाजिक ऐसमानताओं का अंप तथा संपरदाइक्ता और धार्मिक ऐस्शाहिश्णता का सर्वनास भी होगा यह आदर्श व्यवार कुशल स्त्री पुर्सों को स्वपन सरिखा लग सकता है लेकिन केवल यही आदर्श आत्मा की भूख मिटा सकता है तो प्यारे बच्चों इस परकार सुवासंद्र बोस की विचार स्वत्नतरता के सरुमान्य अर्थों में व्यक्त होते हैं उन्होंने सभी प्रकार की स्वत्नतरताओं की बात की है आईए अब करते हैं पाठ की दोहराई प्यारे बच्चों आज हमने सबसे पहले टोपी पढ़ा स्वत्नतरता क्या है इसमें हमने जाना कि स्वत्नतरता बाहरी पर्तिबंदों का अभाव है इसका दूसरा पहलो भी हमने जाना कि वहस्ती थी जिसमें लोग अपने रचनात्मक्ता और अक्षमताओं का विकास कर सकने इसके पश्षाथ हमने स्वत्मत्रता का अधर्ष पढ़ा जिसमें नेलसन मंडेला द्वारा लिखी गई उनकी आत्मकता लोग वोग तो फ्रीडम का अध्यन हमने किया उनकी विचारों का अध्यन किया इसके पश्षाथ हमने फ्रीडम फ्रॉम फियर जो की आंग सानसू की ने लिखी है म्यामार की एक बहुत बड़ी नेता जो लोगतंतर के लिए संगर्ष कर रही है सुतंतरता के लिए संगर्ष कर रही है इसके बाद हमने सुवराज के बारे में पढ़ा और महात्मा गांदी के विचारों के बारे में दी परतिबंदों के स्त्रोत अगला टोपिक था कि परतिबंद कहां से लगाए जा सकते हैं सरकार दुआरा भी लगाए जा सकते हैं जो कि लोकतांत्रिक और एलोकतांत्रिक दोनों तरह की हो सकती है परतिबंद परभुत और बाहरी नियंत्रन से भी लग सकते हैं और फिर अंत में हमने पढ़ा कि हमें पर्तिबंदों की आउशक्ता क्यों होती है समाज में किसी भी परकार के टक्राओं से बचने के लिए समाज में शान्तिकी स्थापना के लिए और समाज के उचित विकास के लिए और व्यक्तियों की सभी व्यक्तियों की सवत्मत्रता बनाए रखने के लिए हमें परतिबंदों की आउशक्ता होती है और अब बारी है आज के ग्रह कारिये की ये प्रशन आपको दिये जा रहे हैं आप इनके उत्तर अपने नोट में लिखिए पहला क्वेशन है स्वत्मतरता का आर्थ सभी परतिबंदों का अभाव है क्या आप इस कथन का समर्थन करते हैं यदि नहीं तो क्यों दूसरा प्रश्न है नेलसन मंडेला और आंग सान सू की दुआरा किये गए संघर्ष का समाज के लिए क्या महत्व है तीसरा प्रश्न है स्वराज तथा स्वत्मतरता के बीच क्या अंतर है और चोथा प्रश्न है स्वत्मतरता पर परतिबंद क्यों आवशक है कोई चार कारण लिखिए थैंक यू, हैव अनाइस डे